सो है व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सभी लोग। सो यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ Redmi Note 10 device के बारे में। फाइनली यहाँ पर MIUI 12.5.2.0 का अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है। सो इस अपडेट के अंदर आप लोगों को यहाँ पर कौन कौन से कमाल कमाल के जो फीचर हैं वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं, इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा और बताऊंगा कि ये जो अपडेट है वो कहाँ पे रिलीज हुआ है और कौन कौन से फीचर मिलते हैं और इंडिया में अपडेट है वो आप लोगों को यहाँ पर कौन सी डेट को मिलेगा, एक कंफर्म डेट है उसके बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो यहाँ पर वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना, आप लोगों के लिए वीडियो बहुत ही ज्यादा यहाँ पर हेल्पफुल होने वाला है। और उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को यहाँ पर ऑल पे प्रेस कर लेना, क्योंकि जैसे ही अपडेट यहाँ पर रिलीज होगा इसके रिगार्डिंग जो वीडियो है आपको सबसे पहले यहीं पे देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पर गाइज जैसा कि आप लोग देख सकते हो 12.5.2.0 का अपडेट है वो यहाँ पर रोल आउट होना स्टार्ट हो चुका है और इसकी टोटल साइज आपको 487 MB की यहाँ पर देखने को मिलती है और ये स्टेबल अपडेट आपको देखने को मिलता है। और इसके अंदर आपको बहुत सारे यहाँ पर चेंजेज है, एक कंप्लीट चेंज लॉग है वो यहाँ पर देखने को मिलता है, जहां पर आपको सिस्टम, नोट्स और भी बहुत सारे चेंजेज है जो कि देखने को मिलते हैं, जो कि कंप्लीट मैं आपको बताऊंगा। सो न्यूज के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा कि अपडेट कहां पे रिलीज हुआ है और कैसे आप लोगों को यहां पर डाउनलोड करना है। सो यहां पर गाइज आप लोग जैसा कि यहां पर देख सकते हो फर्स्ट फीचर आपको देखने को मिलता है कंट्रोल सेंटर के अंदर। अगर आप लोग कुछ इस तरीके से स्वाइप करते हो सो ब्राइटनेस लेवल वाला जो कंट्रोलर है वो यहीं पे पिन हो जाता है, जो कि यार अगेन एक बहुत ही कमाल का फीचर है, बहुत ही कमाल का चेंज है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा पहले वाला जो अपडेट था उसके अंदर हमको यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्वाइप करने के बाद में जितना भी ये जो फंक्शन है वो पूरा यहाँ पर नीचे चला जाता था। अगर आप लोगों का डिवाइस अभी भी MIUI 12 पे यहाँ पर रन कर रहा है सो आप लोग इसको यहाँ पर जरूर से ट्राई करना, आप लोगों का ये जितना भी जो फंक्शन है वो पूरा यहाँ पर नीचे चले जाता है। और दोस्तों अगर आप लोगों को पता नहीं है कंट्रोल सेंटर मैंने नया वाला कैसे यहाँ पर सेट करके रखा है और दो विजेट है वो कैसे यहाँ पर सेट करके रखी है, सो इस थीम के बारे में भी मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा। सो यहाँ पर वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको सेकंड चेंज है वो यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आप लोग कुछ इस तरीके से स्वाइप करते हो सो आप लोग यहाँ पर स्विच हो सकते हो कंट्रोल सेंटर से नोटिफिकेशन पैनल के अंदर और नोटिफिकेशन पैनल से कंट्रोल सेंटर के अंदर। सो यार ये वाला आपको कैसा लगा, मतलब कि ये सबसे ज्यादा हेल्पफुल फीचर है MIUI 12.5 का अपडेट का। सो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो पहले हम यहाँ पर कुछ इस तरीके से स्वाइप करते थे, हमको यहाँ पर भी आदत भी यहाँ पर हो चुकी थी, लेकिन अब इसकी आदत बहुत ही जल्दी यहाँ पर होने वाली है। और यहाँ पर दोस्तों आपको सेकंड चेंज है वो यहाँ पर देखने को मिलता है वॉल्यूम डिजाइन के अंदर। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो फाइनली आपको MIUI 12.5 की वॉल्यूम डिजाइन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाती है। और मैं आपको बता नहीं सकता ये आपको कितनी स्मूथ है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। ऐसे आप लोगों को वीडियो में समझ में नहीं आएगा, जैसे आप लोगों के डिवाइस में अपडेट आएगा आपको इजीली समझ में आ जाएगा। और सेकंड चेंज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है, अगर आप लोग नोटिफिकेशन पैनल है उसको ओपन करके रखते हो और यहाँ पर प्रेस करके रखते हो, सो आप लोगों को एक बहुत ही कमाल का ब्लर इफेक्ट है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा नोटिफिकेशन के साइड में। और आप लोगों को थ्री सेटिंग देखने को मिलेगी, allow, snooze and more. More की सेटिंग सेम है, लेकिन ये जो तीनों सेटिंग है आपको यहीं पे देखने को मिल जाती है। सो ये एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज हम लोग यहाँ पर कह सकते हो। और और यहाँ पर दोस्तों मैं आप लोगों से बात करूं एक और चेंज के बारे में। सो आप लोगों को सेकंड चेंज यहाँ पर देखने को मिलता है नोट्स एप्लीकेशन के अंदर। सो यहाँ पर ओपन कर लेते हैं नोट्स एप्लीकेशन को। सो मैंने इसको ओपन कर लिया है। थ्री डॉट पे यहाँ पर प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद में सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्विक नोट्स, और इन दोनों को यहाँ पर इनेबल कर देना है। बैक आना है। बैक आने के बाद में किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करना है। मान लो मैंने यहाँ पर ओपन कर रखा है सेटिंग को, और कुछ इस तरीके से लेफ्ट साइड से स्वाइप करने के बाद में डायरेक्टली आप लोगों को यहाँ पर नोट्स एप्लीकेशन है उसको यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो और अपने जो नोट्स हैं उसको यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो। सो इतना ज़्यादा हेल्पफुल नहीं है, सो मैं तो इसको यहाँ पर ऑफ ही रखता हूँ। और आपको एक और चेंज देखने को मिलता है, अगर आप लोग प्लस आइकन पे प्रेस करते हो और कुछ भी यहाँ पर ड्रॉ करते हो। सो मान लो मैंने आप लोगों को एक सर्किल है वो यहाँ पर बना के दिखा रहा हूँ। सो डायरेक्टली सर्किल की पोजीशन है वो यहाँ पर ये ले लेगा, और एक आपको स्क्वायर है वो भी यहाँ पर बना के दिखा ही देता हूँ। सो आप लोग देख सकते हो स्क्वायर रेक्टेंगल कुछ भी कह सकते हो, यहाँ पर ये क्रिएट हो चुका है। और दोस्तों आपको नेक्स्ट चेंज यहाँ पर देखने को मिलेगा सेटिंग के अंदर। सो सेटिंग के अंदर आप लोगों को यहाँ पर ओपन करना है साउंड एंड वाइब्रेशन। सो यहाँ पर आपको एक नया लेआउट है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, और मे बी साउंड असिस्टेंट का जो फीचर है वो भी यहाँ पर दे, देखने को मिला होगा। सो ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है। पहले आपको कुछ इस तरीके का लेआउट देखने को मिलता है और नीचे कुछ स्क्रॉल करने के बाद में do not disturb mode है वो आपको यहीं पे देखने को मिल जाता है। पहले भी था लेकिन शेड्यूल टर्न ऑन टाइम का जो ऑप्शन है वो आपको देखने को नहीं मिलता था, लेकिन अब इसको यहीं पे क्रिएट कर दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों आपको एक और चेंज देखने को मिल जाएगा लॉक स्क्रीन के अंदर, display charging animation after device is unlock. So ये पहले नहीं था, अब इसको यहाँ पर क्रिएट किया गया है। इससे ये होगा कि आप लोग अपनी जो केबल है उसको यहाँ पर पिन करोगे अपने डिवाइस के अंदर, सो आपको बहुत ही कमाल की चार्जिंग एनिमेशन है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी लॉक स्क्रीन के अंदर। यहाँ पर दोस्तों आपको एक और चेंज है वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है सेटिंग के अंदर। सो सेटिंग के अंदर बहुत सारे चेंजेस आपको देखने को मिलते हैं। Notification and control centre. So control centre आपको टू यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, पुराना वाला भी है और नया वाला भी है। पुराना वाला आपको कुछ यहाँ पर इस तरीके का देखने को मिलता है जो कि मुझे पसंद नहीं है, और नया वाला है वो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का यहाँ पर देखने को मिलता है। अब दोस्तों मैंने आपको बताया था कि मैं आपको बताऊंगा इस थीम के बारे में। सो थीम स्टोर है उसको यहाँ पर ओपन करना है और आप लोगों को सिंपली यहाँ पर सर्च करना है सुपर iOS। सो इसको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में सेकंड आपको थीम देखने को मिलेगी। सो इसी को यहाँ पर ओपन कर देना है। फर्स्ट बारी में ओपन नहीं होगी, सेकंड बारी में ओपन हो जाएगी। सो इसको अप्लाई कर देना, बहुत ही कमाल के आपको विजेट है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों मैं आपको बता रहा था इस अपडेट के बारे में। सो ये जो अपडेट है वो आपको ग्लोबल में यहाँ पर देखने को मिला है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, मेरा Telegram यहाँ पर चैनल है, यहाँ पर मैंने आपको पहले ही इन्फॉर्म कर दिया था Redmi Note 10 global MIUI 12.5 India very soon. So आपको मैंने पहले इन्फॉर्म कर दिया था कि आपको ये चेंज लोग है वो यहाँ पर देखने को मिलता है और आपको जितने भी जो चेंजेस देखने को मिलते हैं सारे मैंने आपको लोगों को यहाँ पर बता दिए थे। सो अगर आप लोगों ने Telegram चैनल को अभी तक भी ज्वाइन नहीं किया सो ज्वाइन कर लेना, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये जो अपडेट है उसको आप लोग कैसे यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हो। सो मैंने लिंक दे रखी है, अगर आप लोग एक MI पायलट यूजर है सो आप लोग डायरेक्टली OTA अप्लाई कर सकते हो 12.0.11.0 से। सो ये ग्लोबल स्टेबल है, इसकी आपको लिंक देखने को मिल जाएगी। सो इसको भी आप लोग यहाँ पर डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। अब दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि इंडिया में आपको ये जो अपडेट है वो यहाँ पर कौन सी डेट को मिलेगा। सो, इसका आंसर सीधी लैंग्वेज में, आसान लैंग्वेज में आपको बता देता हूँ। ग्लोबल में कोई भी अपडेट यहाँ पर आ जाता है किसी भी Redmi and Poco device के अंदर, आपको वो जो अपडेट है वो ओनली 15 डेज के अंदर इंडिया में अपडेट है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। और मैंने भी अपनी प्रीवियस वीडियो में आप लोगों को बोला था अगस्त के सेकंड और थर्ड वीक तक वेट कीजिए, इंडिया में आपको अपडेट मिलेगा, क्योंकि ग्लोबल में नहीं मिला है। सो ग्लोबल में आज मिल चुका है और 4-5 दिन के अंदर सभी जो यूजर हैं उनको देखने को मिल जाएगा अगर बग नहीं होते हैं। सो इंडिया में अपडेट है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाएगा 20 अगस्त से पहले पहले। जी हाँ गाइस, आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा एक्टिव रहना होगा क्योंकि अपडेट आपको ओनली 1 आवर के लिए यहाँ पर देखने को मिलेगा। और एक मेन बात, आप लोगों को इसको ज्वाइन कर लेना है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। जैसे अपडेट यहाँ पर इंडिया में रिलीज होगा सबसे पहले आपको न्यूज है मैं आपको ऐसे स्क्रीनशॉट के साथ में इन्फॉर्म कर दूंगा, आपको नोटिफिकेशन मिलेगा, आप लोग देखोगे अपने डिवाइस के अंदर अपडेट मिल जाएगा और डाउनलोड कर लोगे। और बाद में आपको वीडियो मिल जाएगी कंप्लीट कि आपको यहाँ पर कौन कौन से फीचर है वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। सो ये इंपॉर्टेंट हो सकता है आप लोगों के लिए, आप लोगों की मर्जी, ज्वाइन कर सकते हो। और यहाँ पर यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, यहाँ पर आपको कंप्लीट फीचर की वीडियो है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।